नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर एक बार फिर उपस्थित हूँ। वैकेंसी एनआईटी की है, ऋषिकेश की है, यानी आप अगर उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। अदर स्टेट से भी अगर आप हैं तो फॉर्म अप्लाई ज़रूर करें, क्योंकि इसमें क्वालिफिकेशंस क्राइटेरिया इतना क्रिटिकल है कि मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चे यहीं से पीछे हट जाएंगे। तो अगर आप ये क्वालिफिकेशंस मिनिमम जो एलिजिबल क्राइटेरिया है वो पार कर पा रहे हैं तो फॉर्म अप्लाई ज़रूर करें, क्योंकि अपॉर्चुनिटी बड़ी शानदार है। पूरी डिटेल से बात करेंगे, वैकेंसी क्या है, कितने पद है, क्वालिफिकेशंस क्या मांगी गई है, एक एक पॉइंट आपके सामने रखेंगे। पूरा कंप्लीट वीडियो आपको लास्ट तक ज़रूर देखना है। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कीजिए। हर मंडे फ्री टेस्ट प्रोवाइड आपको करवाया जाता है, जो कि एग्जाम ओरिएंटेड होता है, सभी भर्तियों के लिए रहता है। चैनल पर इसी तरह का कंटेंट और अपडेट हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं, सो चैनल से भी जुड़े रहें। आइए वैकेंसी की बात कर लेते हैं। All India Institute of sorry All India Institute of Medical Science Rishikesh, जो कि उत्तराखंड में है, वहाँ का ये वैकेंसी है और ये रीओपन नोटिस है। पहले तो आपको बता दूं कि ये वैकेंसी एक बार पहले भी आई थी और वो थी वर्ष 2019 में। बाद में कोविड आया और उसके चलते सारी ये कैंसिल हो गई थी वैकेंसीज। तो यदि आपने उस फॉर्म के तहत अप्लाई किया था तो अब दोबारा अप्लाई करने की ज़रूरत है नहीं, वो सारे के सारे फॉर्म तो एक्सेप्ट होंगे ही होंगे। ये नोटिफिकेशन है 25 जुलाई का, ठीक है। और अभी इसके लिए जो लास्ट डेट है वो है 14 अगस्त, ये रहा, ठीक है। 14 अगस्त 2023 तक आप अप्लाई कर सकते हैं। ये लास्ट डेट आपके सामने है। ऑफिशियल वेबसाइट है aiims rishikesh dot edu dot in, ये ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ जाकर के आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। कहाँ फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपके पास कितनी अपॉर्चुनिटी है, आइए इस पर हम एक चर्चा करते हैं। देखो, Electrician की यहाँ पर वैकेंसी है आईटीआई होल्डर्स बच्चों के लिए। ग्रुप सी की ये पोस्ट है, क्योंकि ग्रुप्स ए बी सी के अकॉर्डिंग फीस पेमेंट रखी गई है। Electrician वालों के लिए मात्र छः सीटें हैं, बहुत कम है, नहीं के बराबर है। लेकिन जिस तरह से क्राइटेरिया देखें तो जो पढ़ने वाले बच्चे हैं और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रख पाएंगे तो वो ज़रूर इसको क्वालिफाई कर जाएंगे। मैकेनिक ई एंड एम यानी इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल, तो यहाँ भी Electrician वाले एलिजिबल रहेंगे, चार सीट है।
उसके बाद में लाइनमैन इलेक्ट्रिकल, यहाँ भी Electrician वाला भर पाएगा, दो सीटें हैं। और उसके बाद में वायरमैन, यहाँ भी Electrician है जो कि टोटल बीस सीटें हैं इनके लिए। लिफ्ट ऑपरेटर में लिफ्ट एंड एसिलेटर की अलग से एक आईटीआई होती है, वही अप्लाई कर पाएगा। यहाँ पर Electrician वालों को जो है वो मौका नहीं मिलेगा। लेकिन अगर वैसे भी देखा जाए तो एक, दो, तीन और चार Electrician वालों के लिए अभी भी चार पोस्ट है। अपनी मर्जी से चूज करके भर देना जो आपको ज़्यादा बेटर लगे। आप वायरमैन में चाहो तो भर सकते हो, बीस सीटें हैं। तो मैं आपको डिटेल बताता हूँ इन पदों की और एज ग्रुप क्या है। ठीक है, इन्होंने देखो स्पष्ट लिख भी रखा है, ठीक है, कि candidates who had already successfully applied need not to apply again, तो दोबारा आप ना भरें। ठीक है, ये नंबर दिए हुए हैं, कोई अगर आपको इंक्वायरी इनसे और लेनी हो तो हेल्पलाइन नंबर ये है, इन पे आप बात कर सकते हैं जो कि पर्टिकुलर भर्ती से ही जुड़े हुए हैं। आइए आईटीआई वाली पोस्ट पर एक नज़र डाल देते हैं। सबसे पहले हम चलेंगे Electrician के लिए और ये रहा हमारे सामने Electrician, पूरा दिखाई दे रहा है। एक एक करके बता देता हूँ सारी डिटेल। देखो सबसे पहले पोस्ट का नाम है Electrician, ग्रुप सी की पोस्ट है, लेवल फोर में रखा जाएगा। अब देखो मजबूरी हो जाती है यहाँ भरना, अगर आप वायरमैन में भरोगे तो लेवल टू में रखा जाएगा, पेमेंट बहुत कम है, मेहनत तो उतनी करनी है। यहाँ सैलरी देखो भाई साहब पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से आपकी बेसिक स्टार्ट होती है। इस पर ऑल अदर अलाउंसेज और बेनिफिट जोड़ लो, अभी तो डीए चल रहा है बयालीस परसेंट का, तो ये आपकी सैलरी जो है वो cash in hand thirty K plus होगी। तो क्यों नहीं इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाया जाए। लेवल फोर सातवें वेतन आयोग के अनुसार रखा जाएगा, जहां पच्चीस पाँच सौ आपकी पहली बेसिक रहेगी। और एज लिमिट देखो पैंतीस वर्ष की एज लिमिट, याद रखें जो सामान्य एज लिमिट बताई जाती है वो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए होती है, तो रिजर्व कैटेगरी वाले बच्चे एज पर रिजर्वेशन इसमें अपनी छूट जोड़ सकते हैं। सॉरी, जैसे ओबीसी वाले तीन वर्ष की और एससी एसटी वाले बच्चे पाँच वर्ष की एज इसमें जोड़ सकते हैं। भारत सरकार के अधीन आता है, इसलिए आपको जो केंद्र सरकार में रिजर्वेशन मिलते हैं वो यहाँ भी मिलेंगे। ये स्टेट की वैकेंसी नहीं है, वो थोड़ा सा ध्यान रख लेना। हालांकि उत्तराखंड वालों को इसमें थोड़ी सी छूट जरूर दी गई है, वो क्या है उस पर भी बात करेंगे। आइए असेंशियल क्वालिफिकेशन पर एक नज़र डालते हैं। इसको तो मैं चाहूँगा कि जूम करके ही दिखा दूँ मैं आपको, ठीक है। ये तो सारा हो ही गया, चारों पॉइंट पर क्लियर हो गई बात। असेंशियल क्वालिफिकेशन पर आते हैं, जो एक एक पॉइंट हम समझने का प्रयास करते हैं। आइए ये रहा, सबसे पहला टेंथ पास होना चाहिए, सबके पास होगा। ITI diploma certificate in electrician trade, तो ये भी आपके पास है। लेकिन अब यहाँ प्रॉब्लम आएगी, देखो Electrical supervisory certificate of competency, यानी अधिकृत अधिकारी जो भी है वहाँ से इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजरी का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। राजस्थान में तो अभी अप्लाई कर ही सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई होता है, मिल भी जाता है, घर पे आता है सीधा, ऑनलाइन अप्लाई होता है। लेकिन प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस एंड लगाकर लिखा है, ध्यान से सुनना, practical experience of five year in erection and running और maintenance of different type of H T और L T electrical installation including UG cable system, यानी अंडरग्राउंड केबल वाला, केबल को डालना बिछाना, ये यानी एल टी एच टी में काम किया हुआ हो, जैसे अपने पावर प्लांट में होता है, पावर प्लांट में H T L T electrical के अंदर सिस्टम्स होते हैं, यानी उन कॉन्ट्रैक्ट के पास, ठेकेदारों के पास आपने काम किया है तो आप बड़े एलिजिबल हो। और ये है कई बच्चों के पास, मिल जाएंगे, पाँच वर्ष का अनुभव आराम से मिल जाएगा। आईटी किए हुए बैठे हैं, सुपरवाइजरी का काम भी कर रहे हैं वो, तो सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो तीनों क्वालिफिकेशन आपकी फुलफिल हो गई। अब छः सीट आपके लिए है और छः सीट मिलते ही आपको पच्चीस पाँच सौ वाली बेसिक पे आपको भाई साहब नौकरी मिल जाएगी। मेहनत करनी पड़ेगी थोड़ी सी। हालांकि बच्चे क्वालिफिकेशन के लिए मुझे पता है कि बाहर हो जाएंगे कई सारे, लेकिन जिन बच्चों की क्वालिफिकेशन है कम से कम वो तो इस पर ट्राई ज़रूर करें। आइए एक और पोस्ट है जिस पर बात कर लेते हैं। ये है mechanic E and M, electrical and mechanical वाला है। सी ग्रुप पोस्ट इसका भी रहेगा, लेवल टू आ गया, देखो यहाँ उन्नीस हज़ार नौ सौ की बेसिक है। एज लिमिट भी कम कर दी है, अट्ठारह से तीस वर्ष की एज कर दी है, यानी यहाँ ओबीसी वाला तैंतीस वर्ष तक ही भर सकता है, जबकि पाँच साल का गैप सीधा Electrician से यहाँ देखने को हमें मिल गया। ठीक है, और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी उसी तरह का कुछ है। टेन प्लस I T I कहाँ मांगा गया है, Electrician आईटीआई, डिप्लोमा भी चलेगा, मैकेनिकल डिप्लोमा किया हुआ है पॉलिटेक्निक तो वो भी चलेगा, और मैकेनिकल यानी फिटर में आईटीआई है वो भी चलेगा। Practical experience of two year in workshop और department dealing with operation and maintenance of mechanical और इलेक्ट्रिकल प्लांट, यानी प्लांट में अगर आपके पास दो वर्ष का अनुभव है तो आप यहाँ एलिजिबल है। तो दो वर्ष का एक्सपीरियंस पावर प्लांट में काम किए हुए बच्चे बहुत बैठे हैं, सबके पास होगा, ज़रूर यहाँ ट्राई कीजिए। तीसरी पोस्ट उसके बाद में देखो लाइनमैन, ब्रैकेट में लिखा हुआ है इलेक्ट्रिकल का, लेवल टू पोस्ट यहाँ भी आपकी रहेगी, सेम वही उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये का आपका पे स्केल रहेगा। एज क्राइटेरिया अट्ठारह से तीस वर्ष का है, ओबीसी से अगर हो तो तीन वर्ष इसमें जोड़ लो, पाँच वर्ष इसमें जोड़ लो अगर एस सी एस टी से आप बिलोंग करते हैं तो। ठीक है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ज़रूरी है, मेन तो उसी से डिसाइड होगा। आ जाओ, पोस्ट का नाम हो तो बाद में देखते हैं। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में क्या है देखो, टेंथ होना चाहिए, आईटीआई सर्टिफिकेट हो रिलेटेड ट्रेड में, तो रिलेटेड ट्रेड आपका Electrician ही माना जाएगा, यहाँ ब्रैकेट में इलेक्ट्रिकल लिखा हुआ है, भर सकते हैं। लेकिन वही सेम दो वर्ष का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए।
यानी बिना एक्सपीरियंस के अभी तक हमने तीन पदों का बात कर लिया है, तीनों में से कोई भी ऐसा नहीं है जिस पर एक्सपीरियंस के बिना अप्लाई कर सकते हैं। और यही चीज़ें तो मैं आपको बार बार बोलता आया हूँ कि एक्सपीरियंस का अब ध्यान कर लो भैया, अब एक्सपीरियंस बहुत ज़रूरी है। प्लम्बर वालों के लिए भी है, भरना चाहे तो डिटेल से नोटिफिकेशन पढ़ लेना। नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वायरमैन ग्रुप सी लेवल टू में रखा जाएगा, उन्नीस नौ सौ अट्ठारह से तीस, सेम क्राइटेरिया है। Electrician के अलावा बाकी जितने भी पद हैं उन सबको लेवल टू में रखा जा रहा है। दो लेवल का डिफरेंस आ रहा है, बेसिक का बहुत फ़र्क पड़ जाता है, पे स्केल का पूरा फ़र्क पड़ जाता है। Electrician वाले Electrician के लिए ही ट्राई करें, बहुत अच्छी जॉब है। सवाल दे सॉरी क्वालिफिकेशन देखो, tenth ITI certificate in electrician trade, उसके बाद में इलेक्ट्रिकल वर्कमैन सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा, ऑनलाइन बनता है, एक हफ्ते से पंद्रह दिन के अंदर अंदर घर पे आ जाता है। और practical experience of five year in electrician trade मिल जाएगा। बहुत सारे बैठे हैं 2015 के आईटीआई किए हुए, 2014, 2013, 2016 पास आउट के बहुत है, उनके पास आज अपॉर्चुनिटी आई है। भी 2020, 21, 22 पास आउट तो नहीं भर पाएंगे, अपॉर्चुनिटी तो 2016-17 के पहले के जो पास आउट है उनके लिए ही है ना, तो इस मौके का फ़ायदा ज़रूर उठाइए। बाकी और जितने भी है आई टी आईज़ के लिए ही है और Electrician और उनके लिए इतना ही है। अप्लाई करने के लिए देखो फीस की बात कर लेते हैं। ग्रुप सी हमारा पोस्ट था, तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए अगर आप उत्तराखंड से हैं तो पाँच सौ रुपये, अदर स्टेट से भरेंगे तो आपके लिए एक हज़ार रुपये। इसी तरह से ओबीसी वालों के लिए है पाँच सौ और साढ़े सात सौ, और एस सी एस टी के लिए कोई फीस नहीं ली गई है ग्रुप सी में। ठीक है, ग्रुप सी है, सॉरी ग्रुप सी में है, सॉरी सॉरी ग्रुप सी में पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये सबके लिए है, एस सी एस टी जो भी है ग्रुप सी कैटेगरी। ठीक है, इतनी डिटेल थी इसमें, और एक्स्ट्रा फिलहाल कोई डिटेल इन्होंने नहीं दी है। सिलेबस और वही जो रहेगा जो सेम एनआईटी का होता है। तो यदि क्राइटेरिया फुलफिल कर पाते हैं तो फॉर्म ज़रूर भरें, हो सके तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और क्या आप क्वालिफाई कर पा रहे हैं ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।